Thompson द्वारा प्रतिपादित पर्माणू संरचना के अनुसार पर्माणू की संरचना एक क्रिस्मस पूडिंग की तरह होती है इस मौडल में रिणाविशित कण, धनाविशित गोले में उसी प्रकार व्यवस्थित होते हैं जिस प्रकार पूडिंग में प्लम इसे Thompson के पर्माणू का प्लम पूडिंग मौडल कहा जाता है क्या आप किसी SFL को जानते हैं जिसके तुलना Thompson के पर्माणू मौडल से की जा सकती है हाँ, इसके तुलना एक तर्बूच से की जा सकती है तर्बूच के खानी योग्य भाग की तुलना धनाविशित गोले से की जा सकती है जिसमें रिणाविशित कण तर्बूच के बीच की तरह बिखरे हुए होते हैं Thompson ने प्रतिपादित किया कि एक पर्माणू के गोले में धनाविशित द्रव्य होता है जिसमें रिणाविशित कण होते हैं पर्माण के द्रश्टी से धनाविशित एवं रिणाविशित कण बराबर होते हैं अता पर्माणू कुल मिलाकर वैद्यूत उदासीन होता है